चमत्कार दिखाने की चुनौती के बाद अब Bageshwar Dham Sarkar को मिली जान से मारने की धमकी। भाई को फोन करके अज्ञात व्यक्ति ने परिवार सहित Bageshwar Dham Sarkar को जान से मारने की बात कही। बता दें कि अभी रायपुर से कथा करके बागेश्वर धाम वापस नहीं लौटे हैं अपने गांव। पिछले दिनों से लगातार मीडिया में सुर्खी बने बागेश्वर धाम के पंडित Dhirendra Krishna Shastri को परिवार के साथ जान से मारने की धमकी मिली है। धमकी देने वाले व्यक्ति ने कहा, धीरेन्द्र शास्त्री की परिवार सहित तेरहवीं की तैयारी कर लो। अब इस पूरे मामले में छतरपुर जिले के बमीठा पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पुलिस के मुताबिक जिस शख्स के द्वारा धीरेन्द्र शास्त्री के परिवार को धमकी दी है उसका पता लगाया जा रहा है, मोबाइल नंबर भी ट्रेस किया जा रहा है। साथ ही साथ जिस लोकेश गर्ग को फोन किया गया था उस फोन के बारे में भी पुलिस जानकारी जुटाने में लगी हुई है। बमीठा पुलिस के मुताबिक धीरेन्द्र शास्त्री के चचेरे भाई लोकेश गर्ग ने जान से मारने की धमकी की शिकायत दर्ज कराई है।
द्वारा ये बताया गया था कि उनके फ़ोन पे अलग अलग दो नंबरों से कॉल आया, जिन्होंने बार बार बोला कि मेरी बात धीरेन्द्र शास्त्री जी से करा दीजिए। और बार बार उसने बात की, प्रयास किया, बोला बहुत समस्याग्रस्त है और बात करना उसका बहुत ही आवश्यक है। पर जैसे जैसे क्योंकि उन्होंने बताया कि वो छतरपुर में हैं और जो महाराज जी हैं वो छत्तीसगढ़ रायपुर में है, तो उनका बात करा पाना संभव नहीं है। तो आवेश में आके उसने कई ऐसी चीज़ें बोली कि जिसके आधार पर संज्ञेय अपराध होना पाया गया और हम लोगों ने कायमी।
लोकेश के पिता राम अवतार गर्ग की ओर से दिए गए शिकायती आवेदन के बाद अब पुलिस के द्वारा इस पूरे मामले में एफआईआर दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। बता दें कि बीते दिनों से लगातार राष्ट्रीय मीडिया में Dhirendra Krishna Shastri छाए हुए हैं, क्योंकि Nagpur की एक संस्था के द्वारा Dhirendra Krishna Shastri को चमत्कार साबित करने की चुनौती दी थी, जिसके बाद Dhirendra Krishna Shastri के द्वारा अपना दरबार रायपुर की कथा में लगाया था, जहां उन्होंने पूरे देश की मीडिया को सादर आमंत्रित करके उनके सामने दरबार में विभिन्न प्रकार के चमत्कार दिखाए थे। इस पूरे मामले के बाद से ही लगातार Dhirendra Krishna Shastri चर्चाओं में बने हुए हैं। अब उन्हें इस प्रकार की जान से मारने की धमकी मिलने के बाद सोशल मीडिया पर उनके समर्थकों में गुस्सा नजर आ रहा है।
लगातार जुड़े रहने के लिए आयुध को सब्सक्राइब ज़रूर करें।